हेलो फ्रेंड, आप लोगों ने मत्स्य, काशी, मगध, अंग, कुरु, पांचाल, इन सभी का नाम सुना होगा। ये सब जो है प्राचीन भारतीय इतिहास में महाजनपद के नाम से फेमस थे। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि 16 महाजनपद और उसकी राजधानियां क्या थी। स्वागत है आपका आपके ही अपने channel learn history with Rekha में, और हम लोग आज इसे कवर करेंगे, जानेंगे कि वो 16 महाजनपद कौन-कौन से थे और उसकी राजधानियां क्या थी। लेकिन उससे पहले हम लोग जानेंगे कि ये 16 महाजनपद क्यों कहलाए। तो देखिए, जन से जो है आपका जनपद बना और जनपद से जो है महाजनपद बना। छोटे-छोटे राज्य जो है आपका बड़े साम्राज्य में कन्वर्ट हुए, वही जो है महाजनपद कहलाए। सोर्स के अकॉर्डिंग हमें ये पता चलता है कि 250 जनपद जो थे वो आगे चल करके 16 महाजनपद में कन्वर्ट हो गए थे। इंडिया में अभी जो है प्रेजेंट में 14 महाजनपद हैं। दो महाजनपद जो है, एक आपका अफगानिस्तान और दूसरा जो है पाकिस्तान में है। डायरेक्शन वे में अगर हम लोग देखते हैं कि किस दिशा में कौन से जो है आपके महाजनपद थे, तो उसमें से अगर हम लोग ईस्ट में जाते हैं तो ईस्ट में जो है आपका अंग था, वेस्ट में जो है आपका अवंती है, और नॉर्थ वेस्ट में अगर हम लोग देखते हैं नॉर्थ वेस्ट में तो वहाँ जो है कंबोज है, और अगर हम लोग साउथ में आते हैं तो साउथ में जो है आपका वो अस्मक है, साउथ में जो है आपका अस्मक है। और मात्र ये जो है साउथ का एक स्पेशल एक अकेला महाजनपद था, क्योंकि इसके अलावा साउथ में और एक भी जो है महाजनपद नहीं थे। जितने भी महाजनपद थे वो सारे के सारे जो है आपका नॉर्थ, ईस्ट और वेस्ट में थे। एकमात्र महाजनपद अस्मक जो था वो ईस्ट में था। आखिर हमें इसके बारे में जानकारी मिलती कैसे है, हमें कैसे पता चलता है कि प्राचीन काल में जो है 16 महाजनपद जो हैं वो थे? तो इसके बारे में हमें जानकारी जो मिलती है, महाजनपद के जो स्रोत हैं, जो सोर्स हैं, वो दो हैं और इन दोनों में इसका वर्णन किया गया है। एक बौद्ध ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय और दूसरा जो है जैन ग्रंथ है आपका भगवती सूत्र। इन दोनों में 16 महाजनपदों का जो है वर्णन किया गया है। तो आइए अब हम लोग जानते हैं कि वो 16 महाजनपद कौन-कौन से थे और उसकी राजधानियां क्या हैं। सबसे पहला है काशी। इसकी राजधानी जो है वाराणसी थी और ये आप लोग भी बहुत आसानी से जानते होंगे, अभी प्रेजेंट में बनारस के नाम से फेमस है। काशी जो है ऐसे ही जो है आपका भोलेनाथ के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट है आपका कौशल। इसकी राजधानी जो है श्रावस्ती थी। इसके बाद अगर हम लोग देखेंगे तीसरे महाजनपद को तो वो है आपका अंग और इसकी राजधानी जो है चंपा थी।
चंपा अगर देखा जाए अंग जो है ये महाजनपद कहाँ लोकेटेड है, तो अंग महाजनपद जो है अभी प्रेजेंट में बिहार में हम लोग कहेंगे कि ये बिहार में जो है लोकेटेड है। दूसरा है आपका उसके बाद वजई, इसकी राजधानी जो है वैशाली, ये भी जो है बिहार में ही है। और वैशाली जो है आपका बहुत ही अधिक फेमस प्लेस भी है बौद्ध धर्म से इसके लिए और जो है जैन धर्म के लिए भी। नेक्स्ट है उसके बाद आपका मगध। मगध है, इसकी राजधानी जो है राजगीर थी, गिरिव्रज थी और बाद में चल करके जो है पाटलिपुत्रा जो है इसे स्थानांतरित किया गया था। इस
इसके बाद है आपका गांधार, जिसकी राजधानी तक्षशिला थी। आप लोगों ने गांधारी का नाम तो सुना ही होगा, महाभारत में जो धृतराष्ट्र थे उनकी पत्नी थी गांधारी, और शकुनी मामा का भी नाम आप लोगों ने सुना था, ये वहीं से बिलोंग करते थे। प्रेजेंट में गांधार जो है आपका पाकिस्तान में है। नेक्स्ट है इसके बाद मत्स्य, इसकी राजधानी जो है विराटनगर थी और इसके संस्थापक भी जो थे वो राजा विराट थे। कहा जाता है कि जब महाभारत के दौरान पांडवों को अज्ञातवास की एक साल की जो सज़ा सुनाई गई थी, उस दौरान ये लोग जो है अपना वेश बदल करके जो है इस विराट नगर में ही रहे थे और यहाँ के राजा जो विराट थे उनके शरण में ये लोग जो है रहे और एक साल इन्होंने अपना अज्ञातवास जो है वहीं पे काटा था। नेक्स्ट है आपका सूरसेन। नेक्स्ट है आपका सूरसेन और ये इसकी राजधानी जो थी मथुरा थी। अभी प्रेजेंट में अगर हम लोग देखेंगे कि मथुरा जो है जैसे सूरसेन, इसकी राजधानी जो है मथुरा थी और प्रेजेंट में आपका ये जो है उत्तर प्रदेश में है। प्रेजेंट में ये जो है आपका उत्तर प्रदेश में है। और नेक्स्ट है इसके बाद मल। मल की राजधानी जो थी वो थी आपकी कुशीनगर। कुशीनगर नहीं सॉरी कुशीनारा। आपका जो है मल की राजधानी जो है कुशीनारा थी और इसे जो है पावा कहते हैं और ये अभी प्रेजेंट में जो है उत्तर प्रदेश में ही ये भी जो है आपका महाजनपद है। नेक्स्ट है चेदी और इसकी राजधानी जो है सुतमती थी और ये जो है आपका मध्य प्रदेश में है। आपका ये जो है अभी प्रेजेंट में अगर हम लोग देखेंगे इसका लोकेशन तो ये जो है आपका मध्य प्रदेश में है। किसकी? चेदी की और इसकी राजधानी सुतमती। नेक्स्ट है इसके बाद वत्स, इसकी राजधानी जो है कौशाम्बी और ये भी जो है प्रेजेंट अगर लोकेशन हम लोग देखते हैं तो प्रेजेंट लोकेशन जो है इसका इलाहाबाद हुआ, that means कि उत्तर प्रदेश। इसके बाद नेक्स्ट है आपका पांचाल। पांचाल की जो पांचाली थी पांडवों की पत्नी, ये यहीं से बिलोंग करती थी और पांचाल जो था ये आपका जो है दो भाग में बटा हुआ था, एक था उत्तरी पांचाल और दूसरा था दक्षिणी पांचाल। उत्तरी पांचाल जो था इसकी राजधानी जो थी अहिचछ अहिछत्र था। इसकी राजधानी जो है आपका उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिछत्र था और दक्षिणी पांचाल जो थी इसकी राजधानी जो है काम्पिल थी। नेक्स्ट है इसका बाद आपका जो है अस्मक है। अस्मक कहिए फिर आपका जो है अश्वक कहिए, ये इस नाम से जाना जाता है और ये मात्र आपका दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद था, क्योंकि इसके अलावा दक्षिण भारत में एक भी महाजनपद नहीं थे और इसकी राजधानी जो है पोटिल थी। इसकी राजधानी क्या थी? पोटिल, या फिर आप पोतन भी कह सकते हैं, जो आपका गोदावरी नदी के तट में आपका आंध्र प्रदेश में भी इसका प्रेजेंट लोकेशन है। और ये दक्षिण भारत का एकमात्र जो है आपका महाजनपद था। इसे आप लोग बहुत ही आसानी से रख सकते हो याद, क्योंकि ये सिर्फ एक ऐसा जनपद था जो सिर्फ दक्षिण भारत में था। बाकी सारे महाजनपद जो हैं वो आपके ईस्ट वेस्ट नॉर्थ में थे, बट साउथ में सिर्फ एक था। उसके बाद नेक्स्ट है आपका अवंती। नेक्स्ट है आपका अवंती। इसकी राजधानी जो है क्या थी? उज्जैनी थी। अवंती की राजधानी जो है उज्जैनी थी। और इसका अगर हम लोग प्रेजेंट लोकेशन देखते हैं तो प्रेजेंट लोकेशन जो है इसका मध्य प्रदेश होता है। और अवंती जो थी ये भी जो आपका दो पार्ट में बटी हुई थी, मतलब दो भाग में बटी हुई थी। एक आपका उत्तरी अवंती थी और दूसरा जो है दक्षिणी अवंती थी। उत्तरी अवंती जो थी उसकी राजधानी उज्जैनी थी। उत्तरी अवंती जो थी उसकी राजधानी उज्जैनी थी, बट दक्षिणी अवंती जो थी उसका माहिष्मती जो है राजधानी था। आप लोगों ने जो है ये फिल्म भी बाहुबली देखा होगा, उसमें माहिष्मती साम्राज्य के बारे में आप लोगों ने सुना भी है। तो ये जो है अवंती जो राज्य था उसी की जो है दक्षिणी जो है राजधानी थी महिष्मती। नेक्स्ट है इसके बाद आपका, और हाँ एक बात और इसमें कि अवंती जो है उस टाइम पे आपका जो है लोहे के खान के लिए जो है बहुत अधिक फेमस थी। मतलब मगध के बाद अगर सबसे अधिक लोह जो है आपका प्राचीन भारत में पाया गया तो वो आपका अवंती में पाया गया था। नेक्स्ट है इसके बाद आपका जो है कंबोज। कंबोज की राजधानी जो है राजपुर थी। अगर हम लोग राजपूत, राजपुर जो राजधानी है और कंबोज, इसको अगर हम, इसका हम लोग जो प्रेजेंट लोकेशन देखते हैं तो प्रेजेंट में जो है आपका अफगानिस्तान में है। जैसा कि मैं स्टार्टिंग में ही बताई थी कि दो महाजनपद अभी प्रेजेंट में जो है हमारे देश में नहीं है, तो एक आपका तो गांधार हो गया और दूसरा जो था वो क्या है, कंबोज है। कंबोज जो है वो कहाँ है आपका, अफगानिस्तान में। और इसे जो है इसकी राजधानी जो राजपुर है इसे एक और नाम से भी जानते हैं, हाटक। आप लोग इसे बहुत आसानी से याद रख सकते हो, जो हट गया, हाटक मीन्स हटना। तो कंबोज की राजधानी आप हाटक भी याद कर सकते हो या फिर राजपुर भी याद कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट है कुरु। इसकी राजधानी जो है इंद्रप्रस्थ। इस कुरु जो आपका साम्राज्य है, महाजनपद है, इसका भी नाम आप लोगों ने सुना ही होगा। और कुरु महाजनपद जो थी ये बहुत ही अधिक फेमस थी। कुरु राज्यवंश से ही जो है आपका पांडव, कौरव, भीष्म पितामह ये लोग जो है आते थे और महाभारत के बारे में हमें जो जानकारी मिलती है उसमें यही कुरु राजवंश की जानकारी मिलती है। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने 16 महाजनपद के बारे में जाना, उसकी राजधानियों के बारे में जाना और प्रेजेंट लोकेशन अभी क्या है वो भी जाना। तो फ्रेंड, हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हम लोग बहुत ही जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में।